अब कुस्ती दाली कर चलते हैं प्रदाद मंति दर्मोधी मन की बात शुरू कर चुके हैं 84 वा एपिसोड जिसमें आज हूं संबोधित कर रहे हैं सुनिए क्या कुछ कह रहे हैं मेरे प्यारे देश्वासियों नमस्कार इस समय आप 2021 की विदाई और 2022 के स्वागत की तैयारी में जुटे ही होंगे नए साल पर हर व्यक्ति हर संस्ता आने वाले साल में कुछ और बहतर करने बहतर बनने के संकल्प लेते हैं पिछले साथ सालों से हमारी ये मन की बात भी व्यक्ति की समाज की देश की अच्छाईयों को उजागर कर और अच्छा करने और अच्छा बनने की प्रेणा देती आई है इन साथ वर्षों में मन की बात करते हुए मैं सरकार की उपलब्धियों पर भी चर्चा कर सकता था आपको भी अच्छा लगता आपने भी सराहा होता लेकिन ये मेरा दस्षकों का अनुभव है कि मिडिया की चमक दमक से धूर अखबारों की सुर्खियों से धूर कोटी कोटी लोग हैं जो बहुत कुछ अच्छा कर रहे हैं वो देश के आने वाले कल के लिए अपना आज खपा रहे हैं वो देश के आने वाले पीडियों के लिए अपने प्रयासों पर अजी जान से जुटे रहते हैं ऐसे लोगों की बात बहुत सुकुन देती हैं, गहरी प्रणा देती हैं। मेरे लिए मन की बात हमेशा से ऐसे ही लोगों के प्रयासों से भरा हुआ, खिला हुआ, सजा हुआ, एक सुन्दर उपवन रहा है। और मन की बात में तो हर महीने मेरी मसकत ही इस बात पर होती हैं। इस उपवन की कौन सी पंखुडी आपके बीच लेकर के आऊं। मुझे खुशी है कि हमारी बहुरतना वसुंधरा के पुन्यकारियों का अभीरल प्रवा निरंतर बहता रहता है। और आज जब देश अमरित महोत्सों मना रहा है तो जो जन शक्ती है जन जन की शक्ती है। उसका उलेक, उसके प्रयास, उसका परिश्रम भारत के और मानुता के उजवल भविश के लिए एक तरह से गारंटी देता है। साथियों, ये जन शक्ती की ही ताकत है, सबका प्रयास है कि भारत सो साल में आई सबसे बड़ी महामारी से लड़ सका। हम हर मुश्किल समय में एक दूसरे के साथ एक परिवार की तरह खड़े रहे, अपने महले या शहर में किसी की मदद करना हो, जिससे जो बना उससे ज्यादा करने की कोशिश की। आज वीश्व में वैक्सिनेशन के जो आखड़े हैं, उनकी तुलना भारत से करें, तो लगता है कि देश ने कितना अभूतपुर्व काम किया है, कितना बड़ा लक्षा हासिल किया है। वैक्सिन के 140 करोड डोच के पड़ाव को पार करना प्रते एक भारतवासी की अपनी उपलब्दी है। ये प्रते एक भारतिय का व्यवस्था पर भरोसा दिखाता है, विज्यान पर भरोसा दिखाता है, विज्यानी को पर भरोसा दिखाता है, और समाज के प्रती, अपने दाईत्मों को निभार है हम भारतियों के इच्छा शक्ति का प्रमान भी है लेकिन साथियों हमें ये भी ध्यान रखना है कि कोरोना का एक नया वेरियंट दस्तक दे चुका है पिछले दो वर्षों का हमारा अनुव हो है कि इस 22 विक महामरी को परास करने के लिए एक नागरि के तोर पर हमारा खुद का प्रयास बहुत महत्मपून है इस जो नया आमिक्रोन वेरेंट आया है उसका अध्यान हमारे वेज्यानिक लगातार कर रहे हैं हर रोज नया डेटा उन्हें मिल रहा है उनके सुझाओं पर काम हो रहा है ऐसे में स्वयम की सजक्ता स्वयम का पड़ी शक्ती है हमारी सामुहिक शक्ती ही कोरोना को परास्त करेगी इसी दाइक्त्व बहुत के साथ हमें 2022 में प्रवेश करना है मेरे प्यारे देश्वास्यों महाभारत के युद्ध के समय भगवान सिरी कृष्ण ने अर्जुन को कहा था नभहस पुर्षम दिप्तम याने गर्व के साथ आकास को छोना ये भारतिय वायू सेना का आदर्श्वाक्य भी है माभारती की सेवा में लगे अने एक जीवन आकास के इन बुलंदियों को रोज कर्व से छूते हैं हमें बहुत कुछ सिखाते हैं ऐसा ही एक जीवन रहा ग्रूप केप्टन वरुन सीं का वरुन सीं उस हेलिकॉप्टर को उड़ा रहे थे जो इस महिने तमिन नाडू में हाथसे का शिखार हो गया उस हाथसे में हमने देश के पहले सिडियेस जनरल विपी नावत और उनकी पत्नी समेथ कई वीरों को खो दिया वरुन सीं भी मौत से कई दीन तक जाबाजी से लड़े लेकिन फिर वो भी हमें छोड़ कर चले गए वरुन जब अस्पताल में थे उस समय मेरे सोशल मीडिया पर कुछ ऐसा देखा जो मेरे रदे को छूँ गया इस साल अगस्त मही उन्हें शौरिश चक्र दिया गया था इस सम्मान के बाद उन्होंने अपने स्कुल के प्रिंसिपल को चिठी लिखी थी इस चिठी को पढ़कर मेरे मन में पहला विचार यही आया कि सफलता के सिर्ष पर पहुँचकर भी वे जड़ों को सीचना नहीं भूले दूसरा कि जब उनके पास सेलिबरेट करने का समय था तो उन्होंने आनी वाले पीडियों की चिंदा की वो चाहते थे कि जिस कुल में वो पढ़े वहां के विध्यार्थों की जिंदगी भी एक सेलिबरेशन बने अपने पत्र में वरुन सीजी ने अपने पराग्रम का बखान नहीं किया बलकि अपनी असफलताओं की बात की कैसे उन्होंने अपनी कमियों को काबिलियत में बढ़ला इसकी बात की इस पत्र में एक जगह उन्होंने लिखा है इट इस ओके टू बीडियोकर नट एवरिवन बिल एक्सेल अट स्कूल और नट एवरिवन बिल बी एबल टू स्कूर इन नाइन्टीज इस फुड एट उन्होंने अचीवडियों और नाइन्टीज, इस नंदू इपलाद सिर्टीफूर नहीं लिए法व कि अप्लु प्लु दूड़िवर एप्लू बढ़े क्रेंसे लिएप्ली इस प्लू नेशने लिए गाव चाहिए लिएट नक्वावणेटून whatever you work towards be dedicated do your best never go to bed thinking I could have put in more efforts साथ्यों आउसत से असाधान बनने का उनर जो मन्त दिया है वो भी उतना ही महतो कुण है इसी पत्र में वरुन सी ने लिखा है never lose hope never think that you cannot be good at what you want to be it will not come easy it will take sacrifice of time and comfort I was mediocre and today I have reached difficult milestone in my career do not think that 12th board must decide what you are capable of achieving in life believe in yourself and work towards it वरुन ने लिखा था कि अगर वो एक भी स्टूडन को प्रेणा दे सके तो ये भी बहुत होगा लेकिन आज मैं कहना चाहूँगा उन्होंने पूरे देश को प्रेजित किया है उनका लेटर भले ही केवल स्टूडन से बात करता हूँ लेकिन उन्होंने हमारे पूरे समाज को संदेश दिया है साथियों हर साल मैं ऐसे ही विशहों पर विध्यारतियों के साथ परिक्षा पर चर्चा करता हूँ इस साल भी एक्जाम से पहले मैं स्टूडन्स के साथ चर्चा करने की प्लानिंग कर रहा हूँ इस कारकम के लिए दो दिन बात 28 दिसंबर से mygod.in पर रजिस्टेशन भी शुरू होने जा रहा है ये रजिस्टेशन 28 दिसंबर से 20 जनवरी तक चलेगा इसके लिए क्लास 9 से 12 तक के स्टूडेंट्स, टीचर्स और परेंट्स के लिए ओनलाइन कंपेटिशन भी आउजित होगा मैं चाहूंगा कि आप सब इसमें जरूर हिसाले आप से मुलाकात करने का मोका मिलेगा हम सब मिलकर परिक्षा, केरियर, सफलता और विद्यारती जीमन से जुड़े अनेक पहलो उपर मन्थन करेंगे मेरे प्यारे देश्वासियों मन की बात में अब मैं आपको कुछ सुनाने जा रहा हूँ जो सरहत के पार कहीं बहुत दूर से आई है ये आपको आनदित भी करेंगी और हैरान भी कर देंगी बांदे मांदरा बांदे मांदरा शुचला शुपला मलेचे शीकला शास्के सामाला मातारा बांदे मातारा शुप्रे जोस्ना वोड़ा देंग त्यों आपको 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 कि मुझे पूरा विश्वास है कि इस्तार शुपला करेंगी करेंगी और है मुझे पूरा विश्वास है कि यह सुनकर आपको बहुत अच्छा लगा हुआ गर्व की अनुभुती हुई होगी बंदे मात्रम में जो भाव नहीत है वो हमें घर्व और जोस से भर देता है साथियों आपने जरूर सोच रहे होंगे कि आखिर ये खुबसरत विडियो कहां का है किस देश से आया है इसका जवाब आपके हरानी और भड़ा देगा बंदे मात्रम पस्तुत करने वाले ये स्टूडन्स ग्रिस के हैं वहाँ वे इलिया के है स्कूल में पढ़ाई करते हैं इन्होंने जिस खुबसूरती और भाव के साथ बंदे मात्रम गाया है वो अद्भूत और सरानी है ऐसे ही प्रयास दो देशों के लोगों को और करीब लाते हैं मैं ग्रिस के इन छात्र छात्राओं और उनके टीचस का अभिनंदन करता हूँ आज जादी के अमृत महुत सब के दोरान किये गए उनके प्रयास की सराना करता हूँ साथियों मैं लखनव के रहने वाले निलेश जी की एक पोस्की भी चर्चा करना चाहूँगा निलेश जी ने लखनव में हुए एक अनूठे ड्राउन शो की बहुत प्रसंशा की है एक ड्राउन शो लखनव के रेसिदेंसिक शेत्र में आयुजित किया गया था 1857 के पहले स्वतंत्रता संग्राम की गवाही रेसिदेंसिकी दिवारों पर आज भी नजर आती है रेसिदेंसि में हुए ड्राउन शो में भारतिय स्वतंत्रता संग्राम के अलग अलग पहलूं को जीवंत बनाय गया चाहे चावरी चावरा आंदोलन हो काकोरी ट्रेन की घटना हो या फिर नेता जी सुभास बाबु का अधम में साहस और पराक्रम इस ड्रॉन सो ने सब का दिल जीत लिया आप भी इसी तरह अपने शहरों के गावों के आजहादी के अंदोलन से जुड़े अनिश्टे पहलूओं को लोगों के सामने ला सकते हैं इसमें टेक्नलोजी की भी खूब मदर ले सकते हैं आजहादी के अमृत महोत्सव हमें आजहादी की जंग की स्मृतियों को जीने का अवसर देता है उसको अनुभव करने का अवसर देता है ये देश के लिए नए संकल्प लेने का, कुछ कर गुजन्ने की इच्छा सक्ती दिखाने का प्रेरक उत्सव है, प्रेरक अउसर है, आईए स्वतंत्रता संग्राम की महान विभूतियों से प्रेरित होते रहें, देश के लिए अपने प्रयास और मजबूत करते रहें मेरे पहरे देश स्वास्यों, हमारा भारत कई अनेक असाधारन प्रतिभाओं से संपन्न है, जिनका कृतित्व दूसरों को भी कुछ करने के लिए प्रेरित करता है ऐसे ही एक व्यक्ति है, तेलंगना के डॉक्टर कुरेला विठलाचारिय जी, उनकी उम्र 84 साल है विठलाचारिय जी, इसकी मिसाल है कि जब बात अपने सपने पूरे करने की हो, तो उम्र कोई माइने नहीं रखती साथियों, बिठलाचारिय जी की बच्पन से एक इच्छा थी, कोई एक बड़ी सी लाइबरेरी खोले, देश तब गुलाम था, कुछ परिस्तितियां ऐसी थी, कि बच्पन का वो सपना, तब सपना ही रह गया सभय के साथ बिठलाचारिय जी, लेक्चरर बने, तेलुगु भाषा का गहन अध्यन किया, और उसी में कई सारी रचनाओं का स्रजन भी किया छे साथ साल पहले, वो एक बार फिर अपना सपना पूरा करने में जूटे, उन्होंने खुद की किताबों से लाइबरेरी की शुरुवात की, अपने जीवन भर की कमाई इसमें लगा दी, धीरे धीरे लोग इससे जूरते चले गए, और योगदान करते गए, यदादरी, भूमनागिरी जिले के, रमन्ना पेट मंडल की इस लाइबरेरी में करीब दो लाग पुस्तके हैं, विठला चारी जी कहते हैं कि पढ़ाई को लेकर उन्हें जिन मुश्किलों का सामना करना पड़ा, वो किसी और को न करना पड़े, उन्हें आज ये देखकर बहुत अच् लोग भी लाइबरेरी बनाने में जूटे हैं, साथियों किताबे सिर्फ ग्यानी नहीं देती, बलकि व्यक्तित्व भी समवारती हैं, जीवन को भी घड़ती हैं, किताबे पड़ने का शौक एक अधबुत संतोष देता है, आज कल मैं देखता हूं कि लोग ये बहुत गर् ट्रेन है, जिसे और बढ़ाना चाहिए, मैं भी मन की बात के स्रोताओं से कहूंगा, कि आप इस वर्स की अपनी उन पांच किताबों के बारे में बताएं, जो आपकी पसंदीदा रही हैं, इस तरह से आप 2022 में दूसरे पाठकों को अच्छी किताबे चुनने भी में मधर क कर सकेंगे, ऐसे समय में, जब हमारा स्क्रीन टाइम बढ़ रहा है, बुक रीडिंग अधिक से अधिक पॉपलर बने, इसके लिए भी हमें मिलकर प्रयास करना होगा, मेरे प्यारे देश्वासियों, हाली हिमें मेरा ध्यान एक दिल चस्प प्रयास की और गया है, ये कोशि हमारे प्राचिन ग्रंथों और सांस्कृतिक मुल्यों को भारत ही नहीं, बलकि दुनिया भर में लोप्रिय बनाने की है, पूने में बंडार कर ओरियेंटल रिसर्च इंस्टिचूट नाम का एक सेंटर है, इस संस्थान ने दूसरे देशों के लोगों को महाभारत के परिचित कराने के लिए ओनलाइन कोर्स शुरू किया है, आप ये जानकर हरान रहे जाएंगे, ये कोर्स भले अभी शुरू किया गया है, लेकिन इसमें जो कंटेंट पढ़ाया जाता है, उसे तयार करने के शुरुआत सो साल से भी पहले हुई थी, जब इंस्टिटूट ने इससे जुड़ा कोर्स शुरू किया, तो उसे जबर्दत रिस्पॉंस मिला, मैं शांदार पहल की चर्चा इसलिए कर रहा हूं, ताकि लोगों को पता चले कि हमारी परंपरा के विभिन पहलूँ को किस प्रकार मोडन तरीके से प्रस्तुत किया जा रहा है, साथ समंदर पार बैठे लोगों तक इसका नाप कैसे पहुंचे, इसके लिए भी इनोवेटिव तरीके अपनाए जा रहे हैं, साथियों अज दुनिया भर में भारतिय संस्कृति के बारे में जानने को लेकर दिल्चस्पी बढ़ रही है, अलग-अलग देशों के लोग, ना सिर्फ हम स्कॉलर डॉक्टर मोमीर निकिश, इनों ने एक बाइलिंग्वल संस्कृत सर्वियन डिक्ष्नरी तियार की है, इस डिक्ष्नरी में शामिल किये गए संस्कृत के सतर हजार से अधिक शब्दों का सर्वियन भाषा में अनुवात किया गया है, आपको यह जानकर और भी अधिकिश ने सतर वर्ष की उम्र में संस्कृत भासा सीखी है, वे बताते हैं कि इसकी प्रेणा उन्हें मात्मा घादी के लेखों को पढ़कर मिली, इसी प्रकार का उधार मंगोलिया के तिरानवे साल के प्रफिसर जे गेंदे धरम का भी है, पिछले चार दसोकों में उन जिंगरंतों, महा का व्योग और रचनाओ का मंगोलियन भाषा में अनुवात किया है, अपने देश में भी इस तरह के जजबे के साथ बहुत लोग काम कर रहे हैं, मुझे गोवा के सागर मुले जी के प्रयासों के बारे में भी जानने को मिला है, जो सेंक्णों वर्ष प्राची नितिहास को अपने आप में समेटे हैं, दरसल काव का अर्थ होता है लाल मिट्टी, प्राची कार में इस कला में लाल मिट्टी का प्रयोग किया जाता था, गोवा में पूर्दगाली शासन के दौरान, वहां से पलायन करने वाले लोगों ने, दूसरे राड़्य के लोगों का भी इस अद्भुत चित्रकला से परिचे कराया समय के साथ ये चित्रकला लुप्त होती जा रही थी लेकिन सागर मुले जी ने इस कला में नई जान फुंक दी है उनके इस प्रयास को भरपुर सरहाना भी मिल रही है साथियों एक छोटी सी कोशिश एक छोटा कदम भी हमारी समुरुद कलाओं के रक्षन में बहुत बड़ा योगदान दे सकता है अगर हमारे देश के लोग ठान ले तो देश भर में हमारी प्राचिन कलाओं को सजाने समवारने और बचाने का जिजबा एक जनांदर उनका रूप ले सकता है मैंने हाँ कुछी प्रयासों के बारे में बात की है देज़भर में इस तरह के अनेक प्रयास हो रहे हैं आप उनकी जानकारी नमोएप के जरीये मुझ तक जरूर पहुँचाएं मेरे पैरे देशवासियों अरुनाचल प्रदेश के लोगों ने साल भर से एक अनूठा अभ्यान चला रखा है और उसे नाम दिया है अरुनाचल प्रदेश एर गन सरेंडर अभ्यान इस अभ्यान में लोग स्विच्छा से अपनी एरगन सरेंडर कर रहे हैं जानते हैं क्यों ताकि अरुनाचल प्रदेश में पक्षियों का अंधादुन सिकार रुख सके साथियों अरुनाचल प्रदेश पक्षियों की पांसो से भी अधिक प्रजातियों का घर है इनमें कुछ ऐसी देशी प्रजातियां भी शामिल है जो दुनिया में कहीं और नहीं पाई जाती है लेकिन धीरे धीरे अब जंगलों में पक्षियों के संख्या में कमी आने लग पिछले कुछ महीनों में पहाड से मैदानी इलाकों तक एक कम्यूनिटी से लेकर दूसरी कम्यूनिटी तक राज में हर तरफ लोगों ने इसे खुले दिल से अपनाया है। अरुणाचल के लोग अपनी मर्जी से अब तक सोला सो से ज़्यादा एरगन सरंडर कर चुके हैं। मैं अरुणाचल के लोगों की इसके लिए प्रसंसा करता हूं, उनका अभिनंदन करता हूं। मेरे पहरे देशवासियों, आप सभी की ओर से 2022 से जुड़े भहुत सारे संदेश और सुझावाए हैं। एक विशे हर बार के तरफ अधिकांस लोगों के संदेशों में हैं। ये हैं स्वच्चता और स्वच्च भारत का। स्वच्चता का ये संकल्प अनुसासंत से, सजगता से और समर्पण से ही पुरा होगा। हम NCC केरेट द्वारा की शुरू किये गए पूनीत सागर अभियान में भी इसकी जलक देख सकते हैं। इस अभियान में 30,000 से अधिक NCC केरेट सामिल हुए। NCC के इन केरेट ने बीचीच पर सफाई की, वहां से प्लास्टिक कच्रा हटा कर उसे रीसाइकलिंग के लिए इखटा किया। हमारे बीचीच, हमारे पहाड, यह हमारे घुमने लाइक तभी होते हैं, जब वहां साफसफाई हो। बहुत से लोग किसी जगह जाने का सपना जिंद की भर देखते हैं। लेकिन जब वहां जाते हैं, तो जाने-अंजाने कच्रा भी फैला आते हैं। ये हर देश्वासी की जिम्मेदारी है कि जो जगह हमें इतनी खुशी देती हैं, हम उन्हें अस्वच्छ न करें। साथियों, मुझे साफ वोटर नाम से एक स्टार्ट अप के बारे में पता चला है, जिसे कुछ युवाओं ने शुरू किया है। ये Artificial Intelligence और Internet of Things की मदद से लोगों को उनके इलाके में पानी की शुद्धता और क्वालिटी से जुड़ी जानकारी देगा। ये स्वच्छता का ही तो एक अगला चरण है। लोगों के स्वच्छ और स्वस्त भविश्च के लिए स्टार्ट अप की एहमियत को देखते हुए इसे एक Global Award भी मिला है। साथियों एक कदम स्वच्छता के और इस प्रहास में संस्ताय हो या सरकार सभी की महतपुर्ण भूमी का है। आप सब जानते हैं कि पहले सरकारी दप्तरों में पुरानी फाइलों और कागोजों का कितना धेर रहता था। जब से सरकार ने पुराने तौर तरीकों को बदलना शुरू किया है। ये फाइल्स और कागज के धेर डिजिटाइज होकर कॉम्पूटर के फोल्डर में समाते जा रहे हैं। जितना पुराना और पैंडिंग मट्रियल है उसे हटाने के लिए मंत्रालयों और विभागों में विशेश अभ्यान भी चलाए जा रहे हैं। इस अभ्यान से कुछ बड़ी ही इंट्रेस्टिंग चीजे हुई हैं। डिपार्टमेंटों पोट्च में जब इस हभाई अभ्यान चला तो वहां का जंक्यार पुरी तरह खाली हो गया। अब इस जंक्यार को कोटियार और केफेटेरिया में बदल दिया गया है। एक और जंक्यार टू विलर्स के लिए पार्किंग स्पेस बना लिया गया है। इसी तरह परियावरन मंत्राले ने अपनी खाली हुए जंक्यार को वैलनेस सेंटर में बदल दिया। शहरी कारे मंत्राले ने तो एक स्वच्छ एटियम भी लगाया है। इसका उद्देश है कि लोग कच्रा दें और बदले में कैश्ट लेकर जाए। सिविल एवेशन मिनिस्ट्री के विभागों ने पैडों से गिरने वाली सुखी पत्तियों और जैवी कच्रे से जैवी कंपोस खाद बनाना शुरू किया है। ये विभाग बेस्ट पेपर से स्ट्रेशन दी भी बनाने का काम कर रहे है। हमारे सरकारी विभाग भी स्वच्चता जैसे विश्य पर इतने इनोवेटिव हो सकते हैं। कुछ साल पहरे तक किसी को इसका भरोसा भी नहीं होता था। लेकिन आज ये व्यवस्था का हिस्सा बनता जा रहा है। यही तो देश की नई सोच है। जिसका नेत्कृत्व सारे देश्वासी मिलकर कर रहे है। तो रासिवे मन की बात को संबोधित प्रधान बंतिन दरिन मोधी कर रहे हैं। और इस दौरान कई चीजों का उनने जिक्र किया। तो 2022 हमारे सामने और कैसे हमने जिस तरह से इससे पहले अगर हम कोविट की बात करें। उस महमारी को एक साथ मिलकर लड़ा है। आगे भी हमें उसी तरह के प्रयास और एक साथ मिलकर उसे लड़ना है। और साथ ही साथ तमाम चीजों के बारे में चाहे वो जो तमिल लाडू में आपको बता दे कि कुन्नूर में जो हेलिकॉप्टर हाथसा हुआ उसका जिक्र किया। अच्छता को लेकर जो अभियान चलाए जा रहे हैं। उन तमाम चीजों का प्रधानबंती दर्यमोदी सेकर करते हुए नजर आए। खबरों के निश्पक्ष विश्लेशन के लिए सब्सक्राइब करें जनतंत्र टीवी एड़ प्रेस दा बेल आइकन नेवर मिस एनी अपडेट। जो कि अवेलेबल है गूगल प्ले और अप स्टोर पर अधिक जानकारी के लिए अभी डाउनलोड करें।